Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आपको पता है ट्वेंटियथ मार्च को SEBI Grade A का फ़ेज़ टू एग्ज़ाम है और मुझे काफ़ी सारी क्वेरीज ईमेल पे, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे आ रही कि सर इंग्लिश जो पेपर है डिस्क्रिप्टिव का, उसमें आ, हमें कंटेंट को इम्पोर्टेंट देना इम्पोर्टेंस देना है या लैंग्वेज को देना है, कैसे आगे प्रोसीड करना है, ये थोड़ा सा स्टूडेंट्स को डाउट है। तो मैं ये आपको जो डाउट है यहाँ पे सॉल्व करने का ट्राई करूँगा। एक्चुअली उन्होंने ऑफिशियली कहीं पे भी नहीं कहा है, लेकिन जो आईबीपीएस जो एग्ज़ाम लेता है उन्होंने आईबीपीएस पीओ के एग्ज़ाम में क्या कहा है और मेरा जो प्रीवियस एक्सपीरियंस है आठ से दस साल का, उसके बेसिस पे मेरा ओपिनियन क्या है मैं आपको बताने का ट्राई करूँगा। आपको अगर वो आप कन्विंस हो जाते हैं तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं, अगर कन्विंस नहीं है तो आप अपना जो व्यू है उसके हिसाब से आप आंसर लिख सकते हैं। तो चलो देखते हैं। तो ये अगर आप आईबीपीएस पीओ 2021 का नोटिफिकेशन देखेंगे तो वहाँ पर उन्होंने क्लियरली लिखा है, ये मैं आपको यहाँ पे पढ़ के दिखाता हूँ। Descriptive paper of English language, that is writing, letter writing and essay may be evaluated by an automated scoring mechanism. Indirectly इनको कहना है कि सॉफ्टवेयर थ्रू वो चेक करेंगे। For identifying features related to writing proficiency, यानी कि आपकी लिखने की जो टेक्निक है, आप कैसे लिखते हो उसके बारे में ये कह रहे हैं कि यहाँ पर उन्होंने कंटेंट के बारे में इतना नहीं लिखा है क्योंकि ये इंग्लिश लैंग्वेज का पेपर है, इसलिए राइटिंग प्रोफिशिएंसी यहाँ पर टेस्ट करेंगे, ऐसा ये कह रहे हैं। This scoring mechanism is duly validated and evaluates test takers proficiency in writing in English language in an objective manner as the mechanism does not have any inbuilt biases for evaluating responses. इनका कहना ये है कि यहाँ पर कोई भी मैनुअल इंटरवेंशन नहीं होगा, क्योंकि आपको पता है जब मैनुअल इंटरवेंशन होता है तब बायस होने का चांस हो सकता है। जैसे मान लीजिए प्राइवेटाइजेशन के बारे में ऐसे आता है तो जो चेक करने वाला है उसका व्यू क्या है, सपोज वो प्राइवेटाइजेशन के फेवर में है और उस टाइप का ऐसे आ गया तो उसको ज़्यादा मार्क्स मिल सकते हैं। अगर वो प्राइवेटाइजेशन के फेवर में नहीं है और आपने प्राइवेटाइजेशन के अगेंस्ट लिखा या फॉर लिखा, उनका जो ओपिनियन है उसके बेस पे आपके मार्क्स कम ज़्यादा हो सकते हैं। इन्होंने यहाँ पर कहा है कि हम कंप्यूटर से पेपर चेक करते हैं, इसीलिए इस टाइप के बायस नहीं होंगे। अभी यहाँ पर SEBI का क्या सवाल है, क्योंकि अगर आप देखेंगे कि एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी क्या है, कौन है एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी, ये आईबीपीएस ही है। यानी कि SEBI ने क्या कहा है आईबीपीएस को कि आप ये स्टूडेंट्स का एग्जाम लीजिए, फेज़ वन का एग्जाम, फेज़ टू का एग्जाम लीजिए, उसके बाद जो सेलेक्टेड स्टूडेंट है उसका लिस्ट हमें दे दीजिए, उसके बाद वो फिर इंटरव्यू लेंगे एंड इंटरव्यू के मार्क्स उन उनके पास, यानी कि वो डिसाइड करेंगे कितने मार्क्स देने हैं एंड then final list बनेगा। तो इसलिए ये जो इवैल्यूएशन प्रोसेस है इसमें से, SEBI का रोल नहीं होगा, ऐसे मुझे लगता है। आपको क्या लगता है आप बता सकते हैं। तो यानी कि IBPS PO का ये क्लियरली स्टांस है। और एक्चुअली ये मुझे 2015-16 में पता चला जब मेरे एक स्टूडेंट ने किसी एक एग्ज़ाम में क्रिकेट के ऊपर ऐसा आया था, उसने फुटबॉल पे लिखा था, तो उसका इंग्लिश एक्चुअली बहुत अच्छा था, तो उसको लगा कि यार उसका सिलेक्शन नहीं होगा, लेकिन उसको बहुत अच्छे मार्क्स आए थे इंग्लिश के पेपर में, क्योंकि उसका इंग्लिश अच्छा था। तो और ऐसे सिस्टम से चेक होने के बाद उन्होंने बस उसका इंग्लिश लैंग्वेज चेक किया है। तो ये मेरा जो वीडियो है स्पेसिफिकली ऐसे स्टूडेंट के लिए यूज़फुल है जिनका इंग्लिश जिनका इंग्लिश अच्छा नहीं है, यानी कि मॉडरेट या उससे लेवल कम है। जिनका इंग्लिश अच्छा है उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वो तो उनका इंग्लिश का लैंग्वेज दिखाएंगे ही दिखाएंगे और उसके बाद जो कंटेंट है उस पर भी वो लिखेंगे, ठीक है। तो ये मेरा व्यू है और ये वीडियो का फ़ायदा ऐसे स्टूडेंट को होगा, उनको थोड़ा सा हम कहते हैं ना कॉन्फिडेंस मिलेगा कि यार हमारा इंग्लिश अच्छा नहीं है तो हम किस टाइप का लिखेंगे, हम थोड़ा सा मतलब ईजी ईजी सेंटेंस लिखेंगे, उस तरीके से अगर लिखेंगे तो हमें मार्क्स मिलने के मतलब चांसेस हो सकते हैं। तो अभी यहाँ पे आते हैं SEBI. SEBI ने क्या कहा है, दो पेपर है, पेपर वन है, पेपर टू है। यहाँ पर हंड्रेड मार्क का पेपर रहेगा आपका पेपर वन, हंड्रेड मार्क का रहेगा पेपर टू, ये जनरल स्ट्रीम वाला। यहाँ पे इसका वेटेज कितना है, वन थर्ड, इसका वेटेज कितना है, टू थर्ड। इसका मतलब है इंग्लिश में आपको जितने मार्क्स मिलेंगे उसका वन थर्ड किया जाएगा एंड पेपर टू में आपको जितने मार्क्स मिलेंगे उसका टू थर्ड किया जाएगा। उसको फिर बाद में ऐड करके पॉइंट एटी फाइव से मल्टीपल किया जाएगा, क्योंकि एटी फाइव परसेंट वेटेज जो है वो फेज टू के मार्क्स को है एंड फिफ्टीन परसेंट वेटेज है वो इंटरव्यू को है। यानी कि जिनका इंग्लिश अच्छा नहीं है उनको इतना डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी इसके मार्क्स मतलब इससे आधा है, इससे आधा वेटेज है इसका, ठीक है। पेपर टू का वेटेज टू थर्ड है, इसका वन थर्ड है, यानी कि इसका वेटेज अगर हंड्रेड परसेंट है तो इसका वेटेज फिफ्टी परसेंट है। तो जिनका इंग्लिश जितना अच्छा नहीं है ऐसा उनको लगता है तो उनको इतना भी डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। थोड़ा तो आपको डर तो लग रहा ही होगा, लेकिन इतना डरने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अभी देखते हैं पैटर्न कैसा है। पैटर्न है ऐसे तीस मार्क का है, प्रेसीज जो है वो तीस मार्क का है एंड कॉम्प्रिहेंशन जो है वो चालीस मार्क का है, ठीक है। यानी कि कंटेंट का सवाल कहाँ पर आएगा, तीनों जगह पे आएगा। कंटेंट कहाँ पे आएगा, तीनों जगह पे आएगा। कैसे आएगा, ऐसे में तो आता ही आता है, क्या टॉपिक है उसके ऊपर आपको लिखना है। प्रेसिस में भी ऐसा है, अगर आप सिर्फ देखेंगे कि वो बस इंग्लिश लैंग्वेज चेक करने वाले हैं तो आप वहाँ पे आप खुद की स्टोरी भी लिख सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको एक्चुअल प्रेसिस जो है पैराग्राफ दिया है उसी में से लिखने का ट्राई करना है, ठीक है। और जिनका अच्छा इंग्लिश नहीं है वो वहीं के लाइंस वैसे के वैसे लिख सकते हैं, सबको नहीं लिखना है ये। जिनका इंग्लिश अच्छा है वो तो कर पाएंगे, लेकिन एक स्टूडेंट मेरा था जिसको कुछ भी नहीं आता था इंग्लिश, उसने वैसे के वैसे लाइन लिखे थे, मार्क्स मिले थे। लेकिन ऐसा नहीं आप सब लोग ऐसे करेंगे, ठीक है। ये मेरा अंडरस्टैंडिंग है, सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, ठीक है। मैं आपको मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ क्या क्या हुआ था। उसके बाद कॉम्प्रिहेंशन जो है, कॉम्प्रिहेंशन यानी कि आपको एक पैसेज दिया जाएगा, उसके ऊपर आपको पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पैसेज पढ़ के अपने अपने लैंग्वेज में आपको वहाँ पर आंसर लिखना है। अगर किसी को इंग्लिश कुछ भी नहीं आती है तो आपको बस पैसेज में वो पर्टिकुलर वर्ड्स ढूंढने हैं और वहाँ से जैसे आप उठा के लिखना है, ठीक है। ये मतलब थोड़ा रिस्की हो सकता है, लेकिन क्या है कि इसको कुछ भी लिखना नहीं आता है उससे अच्छा ये फॉलो करें, ठीक है। मैं फिर से यहाँ पर आपको वार्निंग दे रहा हूँ, ऐसा सबको नहीं करना है, ठीक है। ये मैंने जो ऑब्जर्व किया है उसके बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने इसीलिए आपको बार बार कह रहा हूँ ये वीडियो ऐसे लोगों के लिए यूज़फुल होगा जिनको इंग्लिश बिल्कुल नहीं आता या एवरेज से कम आता है, ठीक है। अदरवाइज जिसका इंग्लिश बहुत ही अच्छा है उसको डरने की क्या बात है, वो तो अपना अपना इंग्लिश का लैंग्वेज दिखाएगा ही दिखा वहाँ पर, ठीक है। चलिए अभी ये जो फेज़ टू का जो हैंडआउट है आप देखिए, मतलब वो खुद ही कंसिस्टेंट नहीं है उनके अप्रोच में। लास्ट ईयर भी उन्होंने क्या कहा था, हैंडआउट में बताया था कि ऐसे कितने मार्क का आएगा, कितने वर्ड का आएगा, चार सौ वर्ड लिखना है, ऐसे उन्होंने कहा था। इस बार भी हैंडआउट में उन्होंने चार सौ वर्ड ही कहा है, लेकिन लास्ट ईयर का जो पेपर था उसमें दो सौ वर्ड का आया था और ये एक्चुअल लास्ट ईयर के जो पेपर हुआ था SEBI का, उसके ये टॉपिक है। तो यहाँ पर आपको टॉपिक ऐसा सेलेक्ट करना है जिस टॉपिक के बारे में आपके पास अच्छी वोकैबुलरी अवेलेबल है और आप अच्छा उसको लिख सकते हैं। यहाँ पर आपको इंग्लिश स्किल दिखाना है, आपको कोई भी वहाँ पे नंबर नहीं लिखना है, परसेंटेज नहीं लिखना है, कोई भी जैसे जीडीपी जैसा शॉर्ट फॉर्म है, जीडीपी है, आईएमएफ है, ऐसा नहीं लिखना है। अगर लिखने की अगर मौका आया या लिखना ही पड़ा आपको तो उसका full form gross domestic product, international monetary fund, इस तरीके का लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर इंग्लिश लिखना बहुत ज़रूरी है। इंग्लिश का जो आपका सेंटेंस होगा उसका मैक्सिमम उसमें वर्ड्स होंगे एट नाइन टेन, इससे ज़्यादा वर्ड्स मत लिखिए। अगर बहुत सेंटेंस ज़्यादा बड़ा हो रहा है तो उसको दो या तीन सेंटेंस में उसको छोटा छोटा करके लिखिए, क्योंकि आप जब शॉर्ट सेंटेंसेस लिखते हैं तब आपका मिस्टेक होने का चांसेस कम होता है, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ यस। अभी ये है एक्चुअल क्वेश्चन है, लास्ट ईयर जो क्वेश्चन पेपर आया था उसमें एक पैसेज था मनी रिलेटेड, उसके ऊपर ये पांच क्वेश्चन पूछे थे, यानी कि एट मार्क को एक क्वेश्चन है। तो अगर वर्ड लिमिट नहीं दिया है तो मेरे हिसाब से सिक्सटी टू एटी वर्ड्स में आप, आप इसका आंसर लिखिए।
आपको आपके वर्ड्स में लिखना है, लेकिन कोई अगर ऐसे कैंडिडेट हो, होंगे जिनको इंग्लिश नहीं आ, लिखना आता है या काफ़ी सारा मिस्टेक होता है, तो आप वहीं के वैसे के वैसे लाइन लिख सकते हैं, क्योंकि क्या है, that is better than writing a incorrect English. ठीक है, वो मैं जो सजेस्ट कर रहा हूँ वह ऐसे स्टूडेंट को सजेस्ट कर रहा हूँ कि जिनको कुछ भी नहीं आता या बहुत कम इंग्लिश अच्छा लिखना आता है। ठीक है, तो ये आपको इस तरीके से इसको फॉलो करना है। तो अभी मैंने आपको क्या-क्या बताया यहाँ पर, एक तो एक याद रखिए कि इंग्लिश का पेपर का वेटेज ऑलरेडी 50% है आपका जो पेपर टू है उससे, तो इसलिए इतना भी डरने की ज़रूरत नहीं है आपको। और कंटेंट और इंग्लिश दोनों में आपको ये करना है, मान लीजिए ज़्यादा प्रेफरेंस देना है तो आप इंग्लिश लैंग्वेज को प्रेफरेंस दीजिए, और जिनको कंटेंट आता है वो कंटेंट भी दिखाए, जिनको अच्छा इंग्लिश आता है वो इंग्लिश का नॉलेज भी दिखाए, लेकिन जिनको बिल्कुल नहीं आता है वो मैंने जो टिप्स दिए वो आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। यानी कि अगर कंटेंट एंड लैंग्वेज में अगर वेटेज करना है तो मैं इंग्लिश लैंग्वेज को 70% वेटेज दूंगा, इंग्लिश लैंग्वेज को, एंड 30% वेटेज जो है टॉपिक को दूंगा। जैसे मान लीजिए कोई इंडियन इकोनॉमिक के बारे में अगर कोई ऐसे आता है तो उसमें आपका लैंग्वेज कैसा है, आपका वोकैबुलरी कैसा है, पंक्चुएशन कैसा है, स्पेलिंग कैसा है, सब्जेक्ट पर एग्रीमेंट आप बराबर लिखते हो नहीं लिखते हो, उसको 70% फोकस रहेगा और आप उसमें क्या लिख रहे हो उसको 30% वेटेज रहेगा। अभी आते हैं लास्ट पॉइंट पे, वो मेरा बताना रह गया था कि जैसे मान लीजिए कुछ लोग कहते हैं कि कंप्यूटर से चेक कहता करते हैं, मैंने भी वैसे ही कहा कि कंप्यूटर से चेक करते मान लीजिए, लेकिन 2016-17 में एक मेरा एक स्टूडेंट था, वो आई बी पी एस के प्रोसेस में इन्वॉल्व था, तो उसने मुझे कहा था कि सर इसमें क्या होता है, एक मॉडरेशन नाम का एक सिस्टम होता है। मॉडरेशन नाम का सिस्टम मतलब क्या है, आप सबको पता है कि कंप्यूटराइज चेक होता है। अगर किसी को बहुत कम मार्क्स मिलते हैं, मान लीजिए 20% से कम मार्क मिलते हैं, या किसी को बहुत ज़्यादा मार्क मिलते हैं यानी कि 80% से ज़्यादा मार्क मिलते हैं, ये मुझे एक्चुअली नहीं पता कितना परसेंटेज, लेकिन एक लेवल है। तो इस केस में क्या होता है, वो पेपर कोई मैन्युअली चेक करता है। क्यों मैनुअल चेक करेगा? क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि यहाँ पे कोई गलती तो ना नहीं हुई हो, ये चेक करने के लिए मैनुअल इंटरवेंशन होता है। यानी कि आप ये याद रखिए, अगर आपको बहुत कम मार्क्स मिलते हैं तो मैनुअल चेकिंग होगा, इसलिए ऐसा मत करिए क्रिकेट आए तो क्रिकेट पे ऐसे लिखिए, ऐसा मत कीजिए कि क्रिकेट आए तो फुटबॉल पे करिए। इसलिए मैनुअल इंटरवेंशन होने का चांस है, इसीलिए जो पूछा गया है वही लिखिए, ठीक है। और मैंने आपको जो जो टिप्स दिए हैं वो फॉलो कीजिए। कौन फॉलो करना है, जिनका इंग्लिश अच्छा नहीं है या मॉडरेट है या उससे कम है, जिनका इंग्लिश अच्छा है उनको तो कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। इंग्लिश पे फोकस कीजिए, कंटेंट भी आता है तो कंटेंट भी लिखिए, ठीक है। So thank you for watching this video and all the best for your phase two examination and other upcoming examinations.